पर्थ के ऑप्टस स्टेडियम में कल खेले जाएंगे वर्ल्ड कप के दो मुकाबले, जहां पर भिड़ेंगे भारत और साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान और नीदरलैंड। लेकिन इस बड़े दिन पर हो सकता है सभी का मजा किरकिरा, जहां बारिश बन सकती है एक बड़ी विलन। किस तरह से बारिश कल के मुकाबलों में डाल सकती है खलल, वो आपको बताएंगे इस वीडियो में। क्या कुछ कह रहा है पर्थ का वेदर फोरकास्ट, उसके लिए बने रहिएगा हमारे साथ। Cricket In India के चैनल पर है आप। हम सब जानते हैं ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप काफी अपसेट्स का वर्ल्ड कप रहा है। भला वो इंग्लैंड की आयरलैंड के सामने हार हो या फिर वो हार हो जिम्बाब्वे के सामने पाकिस्तान की, लेकिन इससे भी बड़ा अपसेट रहा है इस पूरे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, जहां बारिश के चलते पूरे के पूरे दिन ही खराब हो जाते हैं। लेकिन बता दिया जाए पर्थ में कल के दिन भी बारिश का आगमन लिखा हुआ है, जहां पर कल एक नहीं दो दो मुकाबले खेले जाने वाले हैं पर्थ के मैदान पे। अगर पर्थ के लोकल समय के अनुसार बात की जाए, कल दोपहर को तीन बजे पहले मुकाबला खेला जाएगा पाकिस्तान और नीदरलैंड के दरमियान, और उसके बाद शाम को सात बजे पर्थ के लोकल समय के अनुसार भारत और साउथ अफ्रीका की भिड़ंत होने वाली है। लेकिन इस वेदर फोरकास्ट की खबर कुछ ऐसी है जिससे भारतीय क्रिकेट टीम के लिए खुशखबरी है और पाकिस्तान की चिंताओं में थोड़ा और इजाफा हो गया है, क्योंकि अगर कल पर्थ के वेदर फोरकास्ट को देखा जाए, दोपहर को तीन चार बजे के आसपास बारिश का आगमन लिखा हुआ है लगभग लगभग तीस से चालीस प्रतिशत, जिसके चलते कल पाकिस्तान नीदरलैंड के मुकाबले में बारिश के चलते खलल आने की संभावना मानी जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ से देखा जाए भारत के लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि शाम सात बजे तक बारिश के बादल ढल जाएंगे, जिसके बाद वेदर फोरकास्ट में बारिश का अनुमान मात्र दो से तीन प्रतिशत लिखा हुआ है। यह बताता है कल पाकिस्तान के लिए थोड़ी सी चिंता की बात है, क्योंकि अगर कहीं कल पाकिस्तान का मुकाबला बारिश के चलते खराब हो गया तो उसके बाद पाकिस्तान के चांसेस भी बारिश के साथ धुल जाएंगे, जहां पर वो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। लेकिन कल भारत के मुकाबले में बारिश का आगमन मात्र दो प्रतिशत का है, जिसके चलते कल हमें देखने को मिल पाएगा एक बीस बीस ओवर का पूरा गेम भारत और साउथ अफ्रीका के दरमियान। लेकिन क्या लगता है आपको कौन सी दो टीमें ग्रुप टू में से जाएंगी सेमीफाइनल्स की राह पर? इंडिया तो जा ही रही है, दूसरी टीम कौन सी होगी? साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान, जिम्बाब्वे के भी अभी चांसेस हैं। दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे, जानने के लिए T twenty cricket world cup से जुड़ा हर एक लेटेस्ट अपडेट, वो भी सबसे पहले।